हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूफ्यू नॉलेज में आप सभी का श्वागत है फ्रेंड्स आज में भरवा परवल की रेश्पी लेकराएं इसी बिलाना पहली आजान है और उससे बड़े सभी इसे पसंद करते हैं फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप भरवा परवल बनाने के लिए हमने यहां पे साथ से आठ भरवा परवल ले लिया है सबसे पहले हम परवल की दोनों एजस को काट देंगे तो ऐसे हम दोनों शाइब से काट दिया अब हम एक पीलर से इसको पील करेंगे तो आपके पास जैसा भी पीलर हो उससे ऐसे पील कर लीजिए इसके जो एक्स्ट्रा पार्ट होता है जिसे हमें हार पार्ट करते हैं वो निकल जाता है फिर जब हम इसे श्टाफ करके फ्राइ करेंगे जो खाने में बहुत ही शॉफ्ट रख लगता है तो ऐसे हमसे में कर लेंगे हम ऐसे भूमाते हुए परवल को अच्छे से जीड लिये हैं यह फार्ट जब फ्राइब होता है तो बहुत ही देश्टी लगता है तो चलिए बाकि भी परवल ऐसे जीलेते हैं तो यहां पर हमन माइफ की मदद से इसमें कट लगाएंगे तो हम एक साइड में ऐसे को चुभाते हुए कट लगाएंगे आप देख सकते हैं अब हम क्या करना है एक स्पून की पिछली वाले हिस्से से इसकी सीड निकालनी है तो बहुत ही आसानी से हम ऐसे इसे दोनों शाइट से करेंगे और अंगुलियों से खीच लेंगे तो यह अपना इस टफिंग का एडिया बन गया एक और भी खा देती हूं नाइफ से हमें आधे परवल में कट लगाना है एक एस्पून के पिछले वाले हिस्से से हमें इसकी सीड निकाल देनी है आप ताजी परवल देंगे तो उसका सीड पका हुआ नहीं होता है और बहुत कड़क परवल देंगे तो उसमें से उसकी सीड जो है वो बहुत कड़क कड़क निकलती है तो यहाँ पे हमें ताजा और सौट परवल देना है तो हमें से ही सभी बीज को निकाल देंगे और इसम हम इस्टरफिंग भड़ेंगे तो हमने सभी पड़वल का भी निकाल लिया है अब देख सकते हैं यह बिल्कुल खोखला हो चुका है चलिए हम इसकी इस्टरफिंग प्यार कर लेग देए कि गर्षबे हमने एक कडाही में एक छोटा चमत स्टेल डाल लिया है इसमें हम डालेंगे कुछ मस्टर्ड सीरिया नहीं राई के दाने इसे हम हलका सा चटका लेंगे आप सुन सकते हैं अपने राई चटकने लगी है इसमें हम फोट चमत याने ही दो से तीन स्टी हम हींग डालेंगे हींग के बाद हम इसमें एक बड़ा खटा हुआ प्यार डालेंगे प्याज को हमने फोट चोड़ा चोड़ा काट रखा है इसे हम एक से बेज मीमें तर पका लेंगे जिसकी कचापन जाने देना है हमें ब्राउन करने जुरुए हैं अब देख सकते हैं अपने प्याज का कलर हलका सचेंग हुआ है इस स्टेज पे हम डालेंगे यहां पे दो से तीन हरी मिर्स जिसे हमने छोड़ा चोड़ा काट रखा है इसे भी हम प्याज के साम फोड़ा का भूनेंगे अब इसमें हम फोड़ा समसाला आयल कर लेते हैं तो एक चमस लाल मिर्च पॉडर मिर्च आप अपने तीखा के अनुसार अर्जिस्ट कर लिए दो से तीन चुटकी हल्दी एक चमस गड़म मशाला मशाला को हम कुछी सेकें भूनेंगे क्योंकि ड्राई मशाला है तो इसे हमें जादा नहीं हूना है इसमें हम चाड मेडियम साइज आलू को डाल रहे हैं जिसे हमने वायल करके पील करके मैस लिया है तो हम मशाले को अच्छे से मिक्स करेंगे आलू में साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हारी दनिया पता और हम डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर इससे बहुत ही चटपटा अपना भरवा परवल तयार होगा तो यहां पर आप चाहें तो शाड मशाला भी डाल सकते हैं शाड इंगिडिश को हम अच्छे से मिक्स करेंगे फाइनल इंगिडिश इसमें हम डालेंगे श्वाद के अनुशार नमक तो यहां पर आप समझ के नमक डालिए क्योंकि परवल भी हमें किश्टाफ करना है इसके साथ अब हम अच्छे से मसाले को मिक्स करेंगे यह बहुत ही टेष्टी रेष्पी है जो परवल अच्छे नहीं खाते हैं ओभी यह परवल की रेष्पी देखे सब्दी की सौखीन हो जाएंगे यानि कि परवल की सब्धी खाने दगेंगे, तो चलिए हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, आलो के साथ हमने सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है, हम फ्लेम को आउफ कर लेंगे, और चलिए हम परवल को इस्टफ कर लेते हैं, हमने जो परवल को पील करके, उसके बीच क सीर निकाल दखा था उसमें अब ये श्टाफिंग करेंगे तो ऐसे हम दोनों फाइंट को दबाएंगे तो इसका मुख्चो है खुल जाता है और हम चम्मच में ये मशाला लेके और धीर से ऐसे बढ़ देंगे बहुत ही मज़ेदार डेश्पीय तयार होती है इसके आगे तो दम आलू भी फीका लगने लगता है तो जितना एक बार में श्टाफिंग आ सके उतना ही हम डालेंगे और एक्ष्ट्रा चम्मच की मदद से निकाल देंगे आप देख सकते हैं कितने बढ़ियां अपने परवल कर लिया है आप देख सकते हैं कितना बढ़ियां दीख रहा है अब चलिए हम गैस की तरफ चलते हैं हमने गैस पे कडाही में एक बड़ा चम्मच दे लिया है और उसमें हम एक एक परवल को धीरे धीरे ऐसे छोड़ देंगे अब हम कभर करके इसे डेट से दो मिनट तक एक साइट से मेडियम फेम पे पका लेंगे फिर हम आपको फ्लिप करके दिखाएंगे कैसा दिखता है अपना बढ़वा परवल आप देख सकते हैं अपनी परवल की पनी बढ़वा पकड़े ही हैं तो हम एक समच की मदब्ते इसे ऐसे स्लेप कर लेंगे जिए चारो तरग से अच्छे से फ्राइ करना है एक साइड से लेंगे कैसा ब्रावन अपना दागा आचुका ना कि ईक साइड अपना अच्छे से पक चुका है तो हम गुम आते हुए हर साइट इसे लेट से दो दिमेंट पकाएंगे तो बढ़ियात आई अपना पड़वा बड़वत तैयार हो गाएगा तोटल प्रोचेश और मेडियम खेंपे करेंगे कभी ये अच्छी से पक पाएगा तो चलिए हम कभर करके इसे एक शिदेवियन और पका लेते हुए चलिए हम फिर से पड़वल को अपना चेल कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी पड़वल फ्राई हो रहा है तो हम चम्मज की मदब से इसे फिर से ऐसे चीफ करेंगे अल्मोंस की पक चुपा है केवल हमें इस पे थोड़ा सा और पलड आने के लिए उलट पलड करना है नहीं तो यह पक चुका है बिल्कुल तो फेम हमने इसे घुमाते हुए चारो तरफ से बलड पलड के प्राई कर लिया है यह पर्फेक्ट अपना परवल पक के तयार हुआ है इस एसके से हम फेम आउप कर लेते हैं और हम इसकी प्रेटिंग कर लेंगे तो हम एक चम्मच की मदद से आराम आराम से परवल की प्लेटिंग करेंगे ते रहा करके एक्स्ट्रा तेल हम कराही में ही छोड़ देंगे इसमें हम कोई और भी रेस्पी तयार कर सकते हैं फ्रेंट भडवा परवल बनाने में बिल्कुल कम तेल लगता है और यह दम आलू को भी मात देता है रेस्पी ऐसे ही अम सभी परवल निकाल लेंगे तो फ्रेंट आपने देख लिया भडवा परवल बनाना कितना आशान है जो बच्छे परवल खाना नहीं पसंद करती है उसे की परवल की सौफ हो जाएगा और बड़े को सहल करते हैं यह रेस्पी की खास सेयर की देख और कमिट करना मैं भूरी धन्यवाद